जैसिंगपूर उबमंडल के मझेड़ा गाउ में युवा रामलीला कलब मझेड़ा द्वारा रामलीला के दूसरे दिन का मंचन किया गया जिसमें बिधानसवा जैसिंगपूर के विदाए ग्रभी दिमान को मुख्यतिति के तोर पर बुलाया गया प्रामलीला में श्रवन की पितर भक्तिवे अन्यसंबादों का मंचन किया गया जिसमें कलाकारों ने सवी चरित्रों को अपनी कला के माध्यम से बखूवी प्रस्तुत किया रामलीला में हसे कलाकर मेश्चन ने भी पहाडी गाने पर नाच प्रस्तुत किया युवा कलब के सची वे मनसंचालक दूप देव ने युवा कलब की और से बिधाय करवी धिमान के सिमक्स रामलीला कलब के जिनो धार को लेकर कुछ मागे भी रखी विधायक ने युवा कलब की मागों को स्वीकार करते हुए आश्याशन दिया कि शिगर ही उनकी मागों को पूरा किया जाएगा बिधायक ने युवक लब को 21 रुपे नगद राशी भेंट की वे अपनी स्वेचा निदी से 11,000 रुपे देने की बात भी कही कि आप इतनी संख्या में सब कुछ देख चुके हैं वर्षों से लेकिन आप खरमाय आराम से नहीं बैठ सकते हैं जिन दनों में इस कथा का मचन इस मच से किया जाए समाज का हिस्सा है सरातन का हिस्सा है जिसके अराधिर देव को भी धाई किनोस ताले के अंदर परशों ब्यतित करने पड़े हो और सुप्रिम कों तक ये लड़ाई लड़ी पड़ी हो कि क्या धवान राम का इस धरा पे कभी अब्तरित हुए है वो कि नहाब दुना युवकलग के परदान अटल देव ने बिधायक रवी दिवान का धन्यवाद करते हुए कहा कि इतनी विस्तक के बाद भी बिधायक ने हमारे ये कहने पर राम लीला में आने के लिए बक्त निकाला इसके लिए हम अमेशा इनके अभारी रहेंगे इसके लिए मैं सबका बहुत ही धन्यवादी हूँ ताथ ही विशेश्तों पर मुख्य नितिजी करने धन्यवाद करता हूँ जिनने हमारे मोख्यां के जिता वो असी पाई पोड़ा जिता वो प्रावर प्रवाया और हमारे ये मोख्यां को जिता वो पानी के जिता के उप्रवाई इस मोखे बर मझेडा पंचयत के उपरधन कुलदीप चन, नवीन कटोच, अज्या, सुरेंदर राना, ओम परकाश, बिने कुमार, सुधीर वे बहुत से लोग उपस्तित रहे पालंपूर से अजेपाल की रिपोर्ट वोशन जोलर्ज, अनमोल रिष्टों के लिए